हेलो दोस्तों, मैं Ashish kumar अपने YouTube channel Bihar GK tricks में आपका स्वागत करता हूं। आज हम लोग रेलवे सामान्य विज्ञान के सातवें practice set को इस video में देखेंगे। तो यदि आप लोगों ने अब तक हमारा channel Bihar GK tricks subscribe नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो आइए video को स्टार्ट करते हैं। तो आज का पहला प्रश्न है, एवोगाड्रो संख्या का मान कितना होता है? एवोगाड्रो संख्या का मान छः दशमलव जीरो दो तीन गुना दस पर पावर तेईस होता है। क्या होता? तो six point zero two three into ten पर पावर ट्वेंटी थ्री किसका मान है? एवोगाड्रो संख्या का। अब अगला प्रश्न है, दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई कौन सी है? तो दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई पारसेक है। कौन? पारसेक। नेक्स्ट प्रश्न है, एक प्रकाश वर्ष कितने मीटर के बराबर होता है? तो एक प्रकाश वर्ष नौ दशमलव चार छः गुना दस पर पावर पंद्रह मीटर के बराबर होता है। क्या होता है एक प्रकाश वर्ष बराबर? तो नौ दशमलव चार छः गुना दस पर पावर पंद्रह मीटर। अब अगला प्रश्न है, एक लीटर कितना गैलन के बराबर होता है? तो एक लीटर जीरो दशमलव दो छः चार दो के बराबर होता है। एक लीटर बराबर जीरो दशमलव दो छः चार दो गैलन होता है। अब अगला प्रश्न है, एक फर्मी में कितना मीटर होता है? क्या एक फर्मी में कितना मीटर होता? तो इसका उत्तर है दस पर पावर माइनस पंद्रह मीटर। क्या एक फर्मी बराबर दस पर पावर माइनस पंद्रह मीटर। नेक्स्ट प्रश्न है, लॉगरिथम के आविष्कारक कौन हैं? लॉगरिथम के आविष्कारक हैं जॉन नेपियर। कौन? लॉगरिथम के आविष्कारक हैं जॉन नेपियर। नेक्स्ट प्रश्न है, क्वांटम सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? क्वांटम सिद्धांत के प्रतिपादक मैक्स प्लांक है। क्वांटम सिद्धांत के प्रतिपादक मैक्स प्लांक है। नेक्स्ट प्रश्न है, वायुमंडल की आर्द्रता मापने वाला यंत्र है? तो वायुमंडल की आर्द्रता मापने वाला यंत्र हाइग्रोमीटर है। आर्द्रता किसकी? वायुमंडल की हाइग्रोमीटर के द्वारा मापी जाती है। अब नेक्स्ट प्रश्न है, एक एंगस्ट्रम मात्रक कितने के बराबर होता है? तो एक एंगस्ट्रम मात्रक दस पर पावर माइनस दस मीटर के बराबर होता है। एक एंगस्ट्रम बराबर दस पर पावर माइनस दस मीटर। नेक्स्ट प्रश्न है, पृथ्वी के उपग्रह का कक्षीय वेग निर्भर करता है किस पर? तो पृथ्वी के उपग्रह का कक्षीय वेग कक्षा की त्रिज्या पर निर्भर करता है। नेक्स्ट प्रश्न है, घड़ी में चाबी देना उदाहरण है किस चीज का? तो घड़ी में चाबी देना स्थितिज ऊर्जा का उदाहरण है। किसका? स्थितिज ऊर्जा का। नेक्स्ट है, यदि किसी पिंड के संवेग 50 प्रतिशत बढ़ा दिए जाए तो क्या होगा उसकी गतिज ऊर्जा का मान? तो इसका उत्तर है 125 प्रतिशत बढ़ जाएगा। किसी पिंड के वेग में यदि 50 प्रतिशत बढ़ा दिया जाए तो उसका गतिज ऊर्जा का मान 125 प्रतिशत बढ़ जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, अनुदैर्ध्य तरंगें उत्पन्न हो सकती है किसके द्वारा? तो अनुदैर्ध्य तरंगें उत्पन्न हो सकती है सभी माध्यमों में, अर्थात ठोस में भी, द्रव में भी और गैस में भी। अब नेक्स्ट प्रश्न है, किस माध्यम में अनुप्रस्थ तरंग उत्पन्न नहीं हो सकती? तो इसका उत्तर है सी, हवा में अनुप्रस्थ तरंगें उत्पन्न नहीं हो सकती। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रतिबल और विकृति का अनुपात क्या कहलाता है? तो प्रतिबल और विकृति का अनुपात प्रत्यास्था गुणांक कहलाता है। क्या? प्रत्यास्था गुणांक बराबर प्रतिबल बटा विकृति। नेक्स्ट है, पनडुब्बी आधारित है किस पर? तो इसका उत्तर है पनडुब्बी आधारित है आर्किमिडीज के सिद्धांत पर। तो याद रखेंगे पनडुब्बी किस पर आधारित है? आर्किमिडीज के सिद्धांत पर। नेक्स्ट प्रश्न है, समुद्र में तैरना नदी की अपेक्षा आसान होता है, क्यों आसान होता? तो इसका सही उत्तर है डी, अर्थात समुद्र के पानी का घनत्व नदी के पानी के घनत्व से अधिक होता है। अब नेक्स्ट प्रश्न है, तरंग अपश्रव्य कही जाती है जब उसकी आवृत्ति हो कितनी? तो इसका उत्तर है डी अर्थात 20 हर्ट्ज से कम। तरंग अपस्रव कब कही जाएगी? जब उसकी आवृत्ति 20 हर्ट्ज से कम हो। अब नेक्स्ट प्रश्न है, यदि तरंग की लंबाई का मान आधा कर दिया जाए तो ध्वनि का वेग क्या होगा? तो इसका उत्तर है आधा हो जाएगा। कब? यदि तरंग की लंबाई का मान आधा कर दें तो उसकी ध्वनि का वेग भी आधा हो जाएगा। नेक्स्ट है, ध्वनि तरंगे हैं। तो ध्वनि तरंगे हैं कौन सी? तो अनुदैर्ध्य तरंगे। ध्वनि तरंगे हैं अनुदैर्ध्य तरंगे। नेक्स्ट प्रश्न है, गोलीय दर्पण की फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या की होती है, क्या होती? तो उसकी वक्रता त्रिज्या की आधी होती है। नेक्स्ट है, उत्तल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब होता है कैसा? तो उत्तल द्वारा बना प्रतिबिंब काल्पनिक और सीधा होता है। नेक्स्ट है, प्रकाश तरंग उदाहरण है किसका? तो प्रकाश तरंग उदाहरण है विद्युत चुंबकीय तरंग का। प्रकाश तरंग किसका उदाहरण? विद्युत चुंबकीय तरंग का। नेक्स्ट प्रश्न है, फोटोग्राफिक कैमरे का अभिदृश्यक लेंस होता है, क्या होता है? तो उत्तल लेंस। अब नेक्स्ट प्रश्न है, E बराबर एम सी स्क्वायर को प्रतिपादित किया था किसने? तो E बराबर एम सी स्क्वायर को आइंस्टीन ने प्रतिपादित किया था। किसने किया था? तो आइंस्टीन ने। अब अगला प्रश्न है, थोरियम का नाभिक को बदला जा सकता है किसमें? तो थोरियम के नाभिक को यूरेनियम में बदला जा सकता है। थोरियम के नाभिक को यूरेनियम में बदला जा सकता है। नेक्स्ट है, फ्यूज के पदार्थ का होना चाहिए, कैसा होना चाहिए? तो फ्यूज के पदार्थ का उच्च प्रतिरोध और निम्न गलनांक होना चाहिए। कैसा होना चाहिए? तो उच्च प्रतिरोध और निम्न गलनांक। नेक्स्ट है, निम्न विद्युत चुंबकीय तरंगों में किसकी आवृत्ति अधिकतम होती है? तो इसका उत्तर है गामा किरण की। नेक्स्ट है, ऊर्जा का क्षय कम होता है किसमें? तो ऊर्जा का क्षय दृष्ट धारा में कम होता है। किसमें होता? तो दृष्ट धारा में ऊर्जा का क्षय कम होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, ट्रांसफार्मर किस सिद्धांत पर आधारित है? तो ट्रांसफार्मर चुंबकीय प्रेरण पर आधारित है। याद रखेंगे, ट्रांसफार्मर चुंबकीय प्रेरण पर आधारित है। नेक्स्ट है, घरेलू प्रकाश के लिए प्रयुक्त लैंप किस क्रम में जोड़े जाते हैं? तो घरेलू प्रकाश के लिए प्रयुक्त लैंप समांतर क्रम में जोड़े जाते हैं। किस क्रम में? समांतर क्रम में। नेक्स्ट प्रश्न है, ऊष्मा किस प्रक्रिया से सर्वाधिक तीव्र गति से स्थानांतरित होती है? तो इसका उत्तर है विकिरण के द्वारा। नेक्स्ट है, न्यूनतम संभवतः ताप क्या है? तो न्यूनतम संभवतः ताप है माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड। नेक्स्ट है, यदि वायुमंडल न होती तो दिन की अवधि होती कैसी होती? तो दिन की अवधि कम होती। कब? जब वायुमंडल नहीं होता। नेक्स्ट है, सूर्य ग्रहण के समय सूर्य का कौन सा भाग दिखाई देता है? तो सूर्य ग्रहण के समय किरीट भाग दिखाई देता है। कौन सा? किरीट। नेक्स्ट है, सूर्य के प्रकाश का आंतरिक परावर्तन हो सकता है यदि प्रकाश, तो इसका उत्तर है सी, कांसे वायु में जाए। तो यह था आज के वीडियो का आखिरी प्रश्न। आशा करता हूँ आप लोगों को हमारे यह वीडियो पसंद आए हो। यदि आप लोगों को हमारे यह वीडियो पसंद आए हो तो लाइक और शेयर जरूर करें। फिर मिलते हैं नए practice set के साथ। तो आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।